हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। आज की वीडियो में हम 12th general English chapter number 15 की स्टडी करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो हमारा चैप्टर नंबर 15 है the eyes are not here, नेत्र यहाँ नहीं है। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पेन एंड कॉपी साथ रखकर बैठें ताकि जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स होंगे मैं उनकी मीनिंग आपको बताऊंगा, आप वो नोट डाउन कर सकें, जिससे आपको क्वेश्चन को याद करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, what instructions did the girl's parents give when they saw her off. Instruction यानी निर्देश। लड़की के माता-पिता जब उसे विदा करने आए तो उन्होंने उसे क्या निर्देश दिए। What instructions did the girl's parents give when they saw her off. इसका आंसर है हमारा the girl's parents instructed her about where to keep thing. लड़की के माता-पिता ने उसे निर्देश दिया कि उसे अपनी चीज़ें कहाँ रखनी है। When not to lean out of the window, खिड़की से बाहर कब नहीं झुकना है। And how to avoid speaking to strangers, avoid यानी टालना, स्ट्रेंजर यानी अजनबी, और अजनबियों से बातचीत कैसे टालना है। The girl's parents instructed her about where to keep thing, when not to lean out of the window and how to avoid speaking to strangers. Next हमारा क्वेश्चन है, how according to the author are blind people better in seeing them the sighted. कैसे लेखक के अनुसार दृष्टिहीन लोग, blind पीपल यानी दृष्टिहीन लोग देखने में आंखों वालों से बेहतर होते हैं। Seeing them the sighted, sighted यानी जो देख पाते हैं। इसका आंसर है हमारा अकॉर्डिंग टू द ऑथर, लेखक के अनुसार it often happens that sighted people fail to see what is right in front of them as they have so much to see. लेखक के अनुसार जो हमारे आंखों वाले लोग होते हैं वो बहुत सारी चीज़ें देखने से मिस कर देते हैं क्योंकि उनके पास देखने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जब बहुत सारी चीज़ें होंगी तो हम सब चीज़ों पर प्रॉपरली ध्यान नहीं दे पाएंगे। That's why जो हमारे आंखों वाले लोग होते हैं वो बहुत सारी चीज़ें मिस भी कर देते हैं। ऑन द अदर, दूसरी तरफ blind people take care of only essential things, essential यानी आवश्यक। दूसरी तरफ जो हमारे नेत्रहीन लोग होते हैं सिर्फ वह उन्हीं चीज़ों पर फोकस करते हैं जो ज़रूरी होती हैं। According to the author it often happens that sighted people fail to see what is right in front of them as they have so much to see. On the other, blind people take care of the of only essential things. Next हमारा क्वेश्चन है, do you think author was blind by birth? क्या आपको लगता है कि जो हमारा लेखक था वो जन्म से अंधा था? Justify your answer from the hints given in the story. Hint यानी होता है संकेत, जस्टिफाई यानी ठहराना या सही ठहराना आप बोल सकते हैं, उचित ठहराना। तो अपने उत्तर को कहानी में दिए गए संकेतों के आधार पर उचित ठहराइए। तो इसका आंसर है हमारा, I think that the author was not blind by birth. मेरे हिसाब से जो लेखक था वो जन्म से अंधा नहीं था। द विविडनेस, विविडनेस यानी होता है स्पष्टता, with which he describes the natural scenery of Mussoorie clearly indicates that he had once seen those things. जिस स्पष्टता से वह मसूरी के दृश्यों को बता रहा था, प्राकृतिक दृश्यों को बता रहा था, यह दर्शाता था कि उसने एक बार मसूरी के, मसूरी के इन दृश्यों को जरूर देखा था। At one place he says, एक स्थान पर वह कहता है, as I was totally blind at the time, मैं उस वक्त पूरा अंधा था। हिंट्स दैट दर्शाता है कि he was blind only at that particular time. Particular यानी होता है विशेष, दर्शाता है कि वह केवल उस विशेष समय पर अंधा था। The author, I think that the author was not blind by birth, मेरे हिसाब से जो हमारा लेखक है वो जन्म से अंधा नहीं था। द विविडनेस, जो स्पष्टता से, with which he describe the natural scenery of Mussoorie, जिस स्पष्टता से वह मसूरी के प्राकृतिक दृश्यों को बता रहा था, क्लियरली इंडिकेट्स, ये दर्शाता था, that he was, he had once seen those things, अपनी लाइफ में उसने इन चीज़ों को एक बार ज़रूर देखा था। At one place he says, एक स्थान पर वह कहता है, as was, as I was totally blind at the time, मैं उस वक्त पूरा अंधा था। हिंट्स दैट ये दर्शाता है he was blind only at the particular time, कि वह विशेष टाइम पर अंधा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, how did the author prevent his companion from discovering that he was blind. Companion यानी होता है साथी या सहयात्री भी आप इसको बोल सकते हैं। तो द ऑदर ये प्रिवेंटेड है, P R E V E N T E T. The author prevented his companion for discovering that he was blind by pretending to enjoy the outside scenery. लेखक अपने साथी को यह पता चलने से कि वह अंधा है या नाटक करते हुए रोकता है कि वह बाहर के दृश्य का आनंद उठा रहा था। प्रिटेंडिंग यानी होता है नाटक करना। The author prevented his companion from discovering that he was blind by pretending to enjoy the outside scenery. वह यह कह रहा था कि मैं जो आउटसाइड जो बाहरी सुंदरता है उसको देखने के लिए अंधा होने का नाटक कर रहा हूँ, प्रिटेंड कर रहा है यह कि मैं blind हूँ। नेक्स्ट हमारा आंसर है, क्वेश्चन है, what did the author mean by safe remark. Safe यानी सुरक्षित, remark यानी टिप्पणी। तो लेखक के अनुसार सुरक्षित टिप्पणी क्या है? The remark that you have an interesting face, यह टिप्पणी कि तुम्हारे पास एक दिलचस्प चेहरा है, वाज अ सेफ वन, एक सुरक्षित टिप्पणी थी। Such remark can only please a girl, ये इस, इस टाइप की जो टिप्पणियाँ होती हैं वह लड़कियों को खुश करती हैं। And therefore it was safe, इसलिए यह सुरक्षित थी। Would not be disliked by her, और लड़की के द्वारा इसको नापसंद नहीं किया गया। सेफ remark क्या था? तो the safe remark that you have an interesting face, तुम्हारा चेहरा बहुत ही दिलचस्प है, वाज अ सेफ वन, यह एक सुरक्षित टिप्पणी थी। Such remark can only please a girl, इस तरीके की जो टिप्पणी होती हैं वो लड़कियों को केवल खुश करती हैं। And therefore it was safe, इसलिए यह सुरक्षित थी। And would not be disliked by her, और लड़की के द्वारा इसको नापसंद भी नहीं किया गया। तो ये हमारा सेफ remark था लेखक के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what was the author trying to laugh at. Laugh यानी होता है हंसना, तो लेखक किस बात पर हंसने का प्रयास कर रहा था? The author tried to laugh at the remark made by the girl that he was very gallant. Gallant यानी होता है वीर या साहसी भी आप बोल सकते हैं। लेखक ने लड़की की इस टिप्पणी पर हंसने का प्रयास किया कि वह बहुत बहादुर था। What was the author trying to laugh at? लेखक किस बात पर हंसने का प्रयास कर रहा था? The author try to laugh at the remark made by the girl that he was very gallant. Remark यानी होता है टिप्पणी। तो लेखक ने लड़की की इस टिप्पणी पर हंसने का प्रयास किया कि वह बहुत ही बहादुर था। Why did the new passenger not notice the girl's hair? जो न्यू पैसेंजर यानी नया यात्री, नए यात्री ने लड़की के बालों पर ध्यान क्यों नहीं दिया? तो इसका आंसर है हमारा the new passenger did not notice the girl's hair. जो नया यात्री था उसने लड़की के बालों पर ध्यान नहीं दिया because क्योंकि ही नोटिस्ड हर आइज, वह उसकी आँखें देख रहा था, उस पर आँखों पर ध्यान दे रहा था। That were so beautiful, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर थी। But of no use to her, पर उसके कोई काम की नहीं थी। As she was completely blind, क्योंकि वह पूरी तरीके से अंधी थी। जो नया पैसेंजर था उसने लड़की के बालों पर ध्यान नहीं, क्यों नहीं दिया? तो इसका आंसर है हमारा, उसने लड़की के बालों पर ध्यान इसलिए नहीं दिया क्योंकि वह उसकी आँखें देख रहा था जो काफ़ी सुंदर थी पर उसके कोई काम की नहीं थी क्योंकि वह पूरी तरीके से अंधी थी। The new passenger did not notice the girl's hair because he noticed her eyes that were so beautiful but of no use to her as she was completely blind. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।